तो इस क्वेश्चन में ये बोल रहा है बेटा कि हमें show that the vector I J K, मतलब हमने उसको ए मान लिया और यहाँ पे equally inclined to the axis O X, O Y and O Z, इन तीनों पे क्या होगा, इक्वली इंक्लाइंड होगा। तो हमें क्या करना होगा, सबसे पहले ए का यूनिट, ए का मॉड फाइंड करेंगे। तो मॉड क्या होगा, आई के कोफिशिएंट का स्क्वायर, जे के कोफिशिएंट का स्क्वायर और के के कोफिशिएंट का स्क्वायर। मतलब यहाँ पर क्या होगा बेटा, मॉड ए मतलब मैग्नीट्यूड कितना होगा, रूट थ्री होगा। ठीक है, तो हमने यहाँ पर मैग्नीट्यूड फाइंड कर लिया। अब अगर हम बात करेंगे कि इसका डायरेक्शन ऑफ कोसाइन क्या होगा, तो हम बात करते हैं कि द डायरेक्शन कोसाइन क्या होगा। तो डायरेक्शन कोसाइंस मतलब होगा बेटा यहाँ पर जो आई के कोफिशिएंट है उसको लेना है और upon root under three mod A. यहाँ पर क्या होगा, जे का कोफिशिएंट अपॉन, तो जे का कोफिशिएंट भी वन ही है, तो वन अपॉन रूट थ्री, और यहाँ पे के का कोफिशिएंट अपॉन रूट थ्री, मतलब one upon root three, one upon root three, one upon root three हमारा डायरेक्शन ऑफ कोसाइन क्या आ गया, ठीक है, आ गया। ठीक है बेटा, direction of cosine of vector A ये हमारा आ गया। अब हमें क्या करना है, हमने माना कि अल्फा एंड बीटा क्वेश्चन में गिवन है कि क्या ये हमें O X, O Y and O Z आपको इक्वली इंक्लाइंड होना है। तो हमने क्या माना बेटा कि let alpha comma beta and alpha beta and gamma, ठीक है, be the angle formed, be the angle formed, be the angle formed by vector A, angle formed by vector A with the positive direction, with the positive direction, with the positive direction of x, y and z, of x, y and z, ठीक है, axis, x y z axis। तो अब हम क्या करेंगे बेटा, तो यहाँ पे जो कॉस अल्फा होगा वो कॉस अल्फा कितने के बराबर होगा बेटा, cos alpha is equal to one upon root three हो जाएगा, एंड कॉस बीटा कितने के बराबर हो जाएगा, one upon root three, and cos gamma जो है बेटा वन अपॉन रूट थ्री हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम ये बोलेंगे कि जो ओ एक्स एक्सिस है, ओ वाई है and O Z equally inclined है बेटा, क्या है, इक्वली, इक्वली इंक्लाइंड है। ठीक है, इक्वली इंक्लाइंड हो गया और ये हमारा क्या हो गया, प्रूफ हो गया। यही तो प्रूफ करना था।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।